नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों, Rahul Dravid का कार्यकाल खत्म हो चुका है और अब वो टीम इंडिया के Head Coach नहीं है। हालांकि उनका कार्यकाल तो वर्ल्ड कप 2023 तक ही था, वो 19 नवंबर को जो फाइनल हुआ ना, बस उनका कार्यकाल वहीं तक का था। लेकिन क्या हुआ, वर्ल्ड कप के तुरंत बाद या कुछ ही महीने बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आने वाला था, तो बीसीसीआई ने सोचा कहाँ हम नया कोच अपॉइंट करेंगे, कहाँ हम इंटरव्यू लेंगे लोगों के, इससे अच्छा हम Rahul Dravid को ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तक Head Coach रखते और उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर दिया बीसीसीआई ने। लेकिन अब तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खत्म हो चुका है और एक फेरी टेल एंडिंग हो चुकी है, और फेरी टेल एंडिंग हैप्पी होती है ना, तो रोहित, विराट और Rahul Dravid के लिए ये, ये एक फेरी टेल एंडिंग है, काफी ज्यादा हैप्पी एंडिंग हुई है। तीनों ने वर्ल्ड कप जीता है, एक ने एज अ कोच जीता, दो ने एज अ प्लेयर जीता और रिटायरमेंट ले लिया। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको उन तीन आईपीएल टीमों के नाम बताने वाला हूं जो IPL 2025 में Rahul Dravid को अपना Head Coach बना सकती है, ठीक है ना दोस्तों। लेकिन दोस्तों सवाल तो ये आता है ना, Rahul Dravid को टीमें अपना Head Coach क्यों बनाएगी? तो उनकी भी कुछ सफलता है, तो पहले मैं आपको उनकी सफलताएं बताऊंगा। देखो दोस्तों, 2018 में Rahul Dravid ने अपनी कोचिंग के अंडर में टीम इंडिया को अंडर 19 वर्ल्ड कप जितवाया और आई थिंक उस वर्ल्ड कप में टीम इंडिया के कप्तान पृथ्वी शॉ थे। शुभमन गिल और पृथ्वी शॉ ओपनिंग कर रहे थे, कमलेश नगरकोटी थे और एक और फास्ट बॉलर था जो कि काफी अच्छा था यार, नाम याद नहीं आ रहा मुझे, याद नहीं आ रहा यार, कमलेश नगरकोटी और एक कोलकाता की एक और बॉलर थे, नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन ये सब गेंदबाज थे। और ये अंडर 19 वर्ल्ड कप में या कोई से भी अंडर 19 वर्ल्ड कप में इंडिया की तरफ से जो अच्छा प्रदर्शन करता है ना, वो काफी महंगा बिकता है। अब आपको देख ही लो, यश धूल को देख लेते हैं आप, और एक और थे हर्षित राणा भी अंडर 19 वर्ल्ड कप से निकले हुए हैं। ये सब बिकते महंगे। और एक सीएसके ने भी खरीदा था यार अंडर 19 का, अंगद बाबा है ना, अंगद बाबा तो उनने खरीदा था, क्या बोलते हैं, पंजाब किंग्स ने। सीएसके ने कौन सा खरीदा था अभी, अभी हाल ही में खरीदा था, ऑलराउंडर था जो कि राजवर्धन, राजवर्धन हंगरगेकर है ना, तो ये सब अंडर 19 से निकले हुए थे। लेकिन 2018 के से नहीं थे ये, तो अभी एक दो साल पुराने वाले। लेकिन 2018 से कमलेश नगरकोटी और ये शुभमन गिल, पृथ्वी शॉ, ये सब 2018 वाले थे। 2018 में Rahul Dravid ने इंडिया को अंडर 19 का वर्ल्ड कप जितवाया था अपनी कोचिंग के अंडर में, ठीक है ना दोस्तों। उसके बाद टीम इंडिया 2022 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भी गई और आई थिंक 2022 में Rahul Dravid को टीम इंडिया का Head Coach बनाया गया था, है ना। तो वहां पर टीम इंडिया 2022 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भी गई। उसके बाद 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल भी जीत गया, फाइनल में गई और जीत भी गया। फिर 50 ओवर के वर्ल्ड कप की बात करें तो यहां पर वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में गई थी इंडिया, 50 ओवर की बात कर रहा हूं। और देखा आपने कैसे गई, लगातार 10 मैच जीत के गई और कन्विंसिंगली जीत के गई। ऐसा नहीं है कि कोई सा मैच गिरते पड़ते जीता, सब एक तरफे जीते। हालांकि मान लिया वो फाइनल हम हार गए और एशिया कप 2023 जीती है ना इनकी कोचिंग के अंडर में। हालांकि इनकी कोचिंग के अंडर में एक एशिया कप हम हारे भी हैं, वो वाला है जो जहां पर हम पाकिस्तान से एक मैच जीत गए जीत गए थे, जहां पर हार्दिक पांड्या ने काफी अच्छी पारी खेली थी और छक्का मारकर जिताया था। लेकिन उसी टूर्नामेंट में एक और बार इंडिया पाकिस्तान आमने सामने आए थे, तो मोहम्मद नवाज और वो अरे क्या नाम है इनके खिलाड़ी भी आ, आ, अंदर बाहर होते रहते हैं, वो हैदर अली, हैदर अली है ना, हैदर अली ये नहीं खुशदिल शाह, तो खुशदिल शाह ने और मोहम्मद नवाज ने वो पाकिस्तान को मैच जिता दिया था। पाकिस्तान चेस कर रही थी वो मैच, हालांकि वो जीत जाता अगर अर्शदीप सिंह वो कैच पकड़ लेते, लेकिन हम उस कैच को इतना ज्यादा याद नहीं करेंगे क्योंकि उस कैच पर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई थी और वो पाकिस्तानियों ने करी थी, उन्हें खालिस्तानी बता दिया था। मैं तो हाथ जोड़ के विनती करता हूं ऐसे लोगों से, एक प्लेयर को ऐसा आतंकवादी बताओगे आप यार, कितना अच्छा खिलाड़ी है वो, जानबूझकर तो नहीं हरा रहा था ना। और पाकिस्तान वाले मैच में उसने कितना अच्छा कैच पकड़ा, वही कैच है ना ये जहां पर बुमराह बॉल फेंक रहे थे, इफ्तिखार अहमद ने शॉट मारा फुल टॉस बॉल पे, वो गेंद उछल गई और वो अर्शदीप सिंह ने कैच पकड़ा था और वो काफी अच्छा कैच पकड़ा था। और वहां पर सूर्य कुमार टकराए थे उनसे, यादव टकरा गए थे लेकिन वो गिरे नहीं और उन्होंने कैच भी नहीं छोड़ा। तो ये होता है बैलेंस, कभी कभी छूट जाते हैं और उस वक्त तो युवा भी काफी थे वो। तो दोस्तों आई थिंक मैंने आपको Rahul Dravid की सफलताओं के बारे में बता दिया है। अब हम शुरू करते हैं कि कौन सी तीन टीमें जो Rahul Dravid को अपना Head Coach बनवा सकती है। तो नंबर तीन पर मैंने दिल्ली कैपिटल्स को रखा है। अब आप बोलोगे यार इनके के Head Coach तो रिकी पॉन्टिंग है जो कि काफी अच्छे हैं, अब क्या चाहिए इनको। लेकिन दोस्तों माना रिकी पॉन्टिंग है, लेकिन रिकी पॉन्टिंग के अंडर में दिल्ली कैपिटल्स मात्र एक या दो बार सेमीफाइनल या फाइनल में क्वालिफाई करवाई है, कर पाई है। मतलब मतलब वो आईपीएल की भाषा में बोले तो प्लेऑफ्स में गई है, उससे ज्यादा नहीं गई है। प्लेऑफ्स में जा ही नहीं पाती है दिल्ली कैपिटल्स। और खिलाड़ियों की कमी नहीं है, ट्रिस्टन स्टब्स है, ऋषभ पंत है, डेविड वार्नर है, वो जेक मैगर फ्रेजर है ना, वही है ना नाम, थोड़ा गलत ले दिया तो मुझे माफ कर देना, ईशांत शर्मा है, एनरिक नोरकिया है, अभी रबाड़ा तो जो इनने रिलीज कर दिया, इनके पास मार्कस स्टोइनिस तो जो इन्होंने रिलीज कर दिए, और इंडियन में अक्षर पटेल है इनके पास जो कि इंडिया को आई थिंक उन्होंने वर्ल्ड कप जितवाया, जो बीच में उन्होंने पारी खेली ना फाइनल में, तो उनका एक से एक प्लेयर है, फिर भी नहीं जीत पाए। तो क्या पता है अगर इनकी वो सोचने में कोई दिक्कत है या इनका जो विजन है वो थोड़ा गलत है। और Rahul Dravid का विजन काफी ज्यादा अच्छा है और हमें पता चल गया 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से। हालांकि उसमें रोहित शर्मा का भी हाथ था, लेकिन ऋषभ पंत और Rahul Dravid दोनों मिलकर एक अच्छी टीम बना सकते हैं, एक अच्छा कॉम्बिनेशन बना सकते हैं और दिल्ली कैपिटल्स को IPL 2025 जितवा भी सकते हैं। इसलिए मेरे हिसाब से और एक कारण यह भी बनता है ना, सौरव गांगुली और Rahul Dravid दोनों एक साथ इंडियन टीम में खेलते थे, है ना।
एक साथ खेलते थे ना, और सौरव गांगुली ने जब कप्तानी छोड़ी थी ना तो Rahul Dravid को मिली थी। और सौरव गांगुली उस टीम में ऑलरेडी है मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में या मेंटोर के रूप में। तो सौरव गांगुली उस टीम में एज अ मैनेजिंग डायरेक्टर रहेंगे, एज अ मेंटोर रहेंगे और Rahul Dravid टीम के Head Coach बन जाएँगे। दोनों की जोड़ी काफी अच्छी जम जाएगी और दोनों एक साथ मिलकर आई थिंक दिल्ली कैपिटल्स को 2025 का आईपीएल भी जितवा सकते हैं या आईपीएल ट्रॉफी भी जितवा सकते हैं। तो ये मेरा मानना है, क्या पता ऐसा हो भी जाए और होगा तो काफी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों अब मैंने नंबर दो पर रखा कोलकाता नाइट राइडर्स को। अब आप बोलोगे कोलकाता नाइट राइडर्स को क्यों रखा, इनका तो सब सही चल रहा है, गौतम गंभीर है इनके मेंटोर और Head Coach है चंद्रकांत पंडित। लेकिन दोस्तों बात क्या है, गौतम गंभीर अभी ये अगले महीने से या इसी महीने से, सॉरी इसी महीने से 26-27 तारीख को टीम इंडिया के ऑफिशियली Head Coach बन जाएँगे। 26 तारीख से इंडिया की श्रीलंका से सीरीज होने वाली है टी ट्वेंटी और ओडीआई की। वहाँ पर गौतम गंभीर टीम इंडिया के Head Coach रहेंगे और उन्हीं के अंडर में श्रीलंका टूर खेलेगी टीम इंडिया। तो गौतम गंभीर अगर टीम इंडिया के Head Coach बन जाएँगे तो किसी भी आईपीएल टीम से अपने रिलेशंस नहीं रख सकते या किसी भी आईपीएल टीम के ऑफिशियल नहीं बन सकते, Head Coach मेंटोर कुछ भी नहीं बन सकते। उनको अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ने पड़ेंगे आईपीएल टीम से, ऐसा नियम है। Rahul Dravid को देखा आपने किसी भी आईपीएल टीम से जुड़े हुए, जब तक वो टीम इंडिया के Head Coach तो नहीं थे ना, तो यही बात है। अगर गौतम गंभीर टीम इंडिया के Head Coach बन गए तो अगर गौतम गंभीर टीम इंडिया के Head Coach बन जाएँगे ना तो उन्हें कोलकाता नाइट राइडर्स से अपने सारे रिश्ते तोड़ने पड़ेंगे, उन्हें मेंटोरशिप भी छोड़नी पड़ेगी और रिजाइन करना पड़ेगा। तो ये बात है दोस्तों, और 99% कंफर्म है कि गौतम गंभीर ही टीम इंडिया के Head Coach बनेंगे। अब उनके पास मेंटोर की कमी है, हालाँकि Head Coach है चंद्रकांत पंडित, लेकिन अभी खबरें ऐसी आई थी IPL 2024 में कि वो कुछ काफी ज्यादा सख्त हैं, खिलाड़ियों के साथ थोड़ा मिसबिहेव कर रहे थे, वो काफी ज्यादा सख्त है, उनका व्यवहार थोड़ा वो है, मतलब एकदम वो नियमों के एकदम पक्के होते हैं ना, वैसे हैं, और खिलाड़ियों को उनसे दिक्कत है ऐसा माना गया था और ऐसी रिपोर्ट्स आई थी मेरे पास। लेकिन मैंने उस रिपोर्ट्स के ऊपर वीडियो नहीं बनाई क्योंकि मुझे लगा यार नहीं होंगे यार वो ऐसे, क्योंकि उनके शकल देख के तो नहीं लगता। और क्योंकि इंस्टाग्राम रील्स, इंस्टाग्राम पर जो ये के के आर है ना, ये वीडियो ऐसी डालती है कि चंद्रकांत पंडित, खिलाड़ी रिंकू सिंह, वेंकटेश अय्यर आपस में नाच रहे हैं, डीजे या डिस्को पर नाच रहे हैं। तो मुझे लगा यार गलत खबर है, लेकिन खबर आई थी तो शायद हो भी, हो भी सकते हो थोड़े सख्त आदमी। और Rahul Dravid का तो आपको पता ही है कितने शांत आदमी है ये, और इनकी टेक्टिक्स भी आई थिंक चंद्रकांत पंडित से तो लाख गुना बेहतर है, लाख गुना बेहतर दिमाग इनके पास Rahul Dravid के पास है चंद्रकांत पंडित से कंपेयर करें तो। और अगर Chandrakant Pandit team sorry KKR के Head Coach बनते रहते हैं या बने रहते हैं तो Rahul Dravid मेंटोर बन सकते हैं, तो चांसेस है दोस्तों। देखो मैंने आपको कारण भी बताया कि गौतम गंभीर टीम इंडिया के Head Coach बनेंगे तो उन्हें KKR से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ने पड़ेंगे, ठीक है ना दोस्तों। नंबर वन पर मैंने रखा है रॉयलचैलेंजर्सbangalore को। इनसे ज्यादा जरूरत किसको होगी Rahul Dravid की? ये हर साल किसी नए चेहरे को लाते हैं, संजय बांगर को लाए, माइक हेसन को लाए और अब एंडी फ्लावर को ले आए। क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। तो मुझे लगता है सबसे ज्यादा जरूरत, जो कि नंबर वन पर मैंने royalchallengersbangalore को रखा है, इनको जरूरत है और होनी भी चाहिए, क्योंकि नहीं कर पा रही इनकी टीम ग्रो। लगातार पांच-पांच मैच हार जाती है और फिर स-, लगातार पांच मैच जीत भी जाती है, लेकिन क्या फायदा, प्लेऑफ्स में जाकर तो बाहर हो जाती है ना, फाइनल में जाकर तो बाहर हो जाती है ना, है ना। क्या कर सकते हैं, फाइनल में भी तीन बार गई आई थिंक ये royalchallengersbangalore, और प्लेऑफ्स में तो पता नहीं कितनी बार चली गई है। तो कुछ कह नहीं सकते यार इस टीम का। और अगर आई थिंक हमारे Rahul Dravid इस टीम के Head Coach बनेंगे तो क्या पता ये टीम IPL 2025 जीत भी जाए। बड़ी बात नहीं कह रहा हूं, लेकिन Rahul Dravid जितवा सकते हैं। और विराट कोहली और Rahul Dravid का नाता आपको पता है ना कैसा है, दोनों टीम इंडिया में एक साथ खेले भी, सॉरी खेले नहीं है, मतलब दोनों टीम इंडिया में एक साथ रहते हैं। टीम इंडिया में Virat Kohli as a player खेलते हैं, वो एज अ Head Coach रहते हैं, तो दोनों का कॉम्बिनेशन भी सही साथ बैठ जाएगा। और ये दोनों मिलकर क्या पता rcb को ऊंचाइयों की राह पर ले जाएं और IPL 2025 की ट्रॉफी जितवा दे, या नहीं जीते ट्रॉफी लेकिन इतना अच्छा प्रदर्शन करे कि पता चल जाए Rahul Dravid के आने का असर है इस टीम में, ऐसा तो पता चलना चाहिए। और एंडी फ्लावर का वो दिमाग तो नहीं लगा मुझे इस सीजन, उन्होंने टीम भी कैसी खरीदी यार। वो लोकी फर्ग्यूसन तो ठीक ठाक था, वो अल्जारी जोसेफ को पौने बारह करोड़ रुपए में खरीदा, ग्यारह करोड़ पचास लाख रुपए में। कैसे कैसे तो खिलाड़ी खरीदे इन्होंने, खिलाड़ी बहुत बकवास खरीदे इस बार। और रिलीज भी काफी सारे खिलाड़ियों को कर दिया, वेन पार्नेल को कर दिया, और एक और कौन सा फास्ट बॉलर था जो कि काफी अच्छा था उसे रिलीज कर दिया। तो इनमें दिमाग तो है ही नहीं। और वो एक वो शाहबाज अहमद जो कि हैदराबाद के लिए काफी अच्छा प्रदर्शन कर गया, बैटिंग काफी अच्छी की उन्होंने और इंपॉर्टेंट विकेट्स भी लिए। जब जब उन्हें पैट कमिंस बॉलिंग के लिए लाए उन्होंने विकेट लिए, उसको इन्होंने रिलीज कर दिया और मयंक डागर को लेके आ गए। अरे शाहबाज अहमद उससे लाख गुना बेहतर था मयंक डागर से, मेरा तो यही मानना है। तो इन्होंने ट्रेड भी काफी ज्यादा बेकार करे और कैश डील करी इन्होंने, कैमरन ग्रीन को लेकर आए। हालांकि शुरू के कुछ मैचेस में तो कैमरन ग्रीन ने इतना खास प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन बाद में उन्होंने विकेट्स भी लिए, रन भी बनाए। तो कैमरन ग्रीन एक बेस्ट डील थी मेरे हिसाब से आखिरी के मैचेस देखे तो, लेकिन काफी ज्यादा पैसे दे दिए यार, सत्रह करोड़ पचास लाख रुपए दे दिए। तो दोस्तों मैंने आपको उन तीन टीमों के नाम बता दिए जो कि IPL 2025 में Rahul Dravid को अपना Head Coach बना सकती है। नंबर तीन पर मैंने दिल्ली कैपिटल्स को रखा, नंबर दो पर मैंने कोलकाता नाइट राइडर्स को रखा और नंबर वन पर मैंने royalchallengersbangalore को रखा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी जानकारी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाबा जय हिंद, वंदे मातरम।